गुड मॉर्निंग, सुप्रभातम। कैसे हैं आप लोग? मैं लगातार आप लोगों का मैसेज देख रहा हूं। फिर उसी प्रकार का प्रश्न है, सर सत्तरवीं bpsc का notification कब आ रहा है? सत्तरवीं bpsc का एग्जामिनेशन सितंबर में होगा क्या, या अगर एग्जामिनेशन का डेट बढ़ेगा तो कब होगा? कुछ लोगों ने तो बाजाबता तारीख पूछा है। मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि भाई ना तो मैं सरकार में हूं और ना ही मैं आयोग में हूं। मैंने लॉजिकली संभावना व्यक्त किया था। आज भी मैं उसी मुद्दे पे चर्चा कर रहा हूं और एक संभावना ही है, लेकिन बिल्कुल तार्किक है, आप समझ सकते हैं। आप ऐसे सोचिए कि अभी तक सत्तरवीं bpsc का notification नहीं आया है। अंदाजा लगा सकते हैं क्यों? चूंकि बढ़े हुए आरक्षण को जो हाईकोर्ट ने खारिज किया तो सरकार कहां गई? Supreme court. ये उम्मीद थी कि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के फैसले पे स्टे लगाएगी, ऐसा नहीं हुआ। और हाई कोर्ट ने जो अगला डेट दिया है वो 10 सितंबर है। सरकार ने अगर आरक्षण बढ़ाया है तो कुछ सोच समझ के ही बढ़ाया होगा, ऐसा तो नहीं कि तुरंत बैकफुट पे आ जाएगी सरकार। मतलब स्पष्ट है कि अगली, अगले सुनवाई को भी सरकार देखेगी ही कि सुप्रीम कोर्ट क्या फैसला सुनाती है। तो लग रहा है कि सितंबर तक तो कोई चांस ही नहीं है कि सितंबर में notification आ जाए। अगर आएगा भी तो सितंबर लास्ट में ही, है ना। तब अगर सितंबर लास्ट में notification आएगा तो वैसी स्थिति में एग्जामिनेशन, फॉर्म भरने का डेट, फॉर्म भरने के डेट के बाद भी एक आध महीना एग्जामिनेशन में थोड़ा सा तो अंतर होगा ही होगा। तो वैसी स्थिति में लगता है कि एग्जामिनेशन दिसंबर से तो पहले नहीं होना चाहिए, यही संभावना बनती है, है ना। अब ऐसी स्थिति में अब दो प्रकार के छात्र हैं। एक ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनकी तैयारी बहुत अच्छी है, प्रीलिम्स के स्तर पे उन्होंने काफी बेहतर किया है, तो उन्हें क्या करना चाहिए? अगर एग्जामिनेशन सितंबर में नहीं होता है, नवंबर लास्ट में होता है, दिसंबर में होता है, तो वैसी स्थिति में उन्हें दो वर्क करना चाहिए। एक तो उन्हें वीकली कम से कम एक टेस्ट सीरीज लेना चाहिए, यानी टेस्ट के आधार पे वो अपना सेल्फ मूल्यांकन करते रहे और दो चार घंटा पीटी पे टाइम दे। अगर कोई पार्ट आपका कमजोर है तो उसको बेहतर करने का आपके पास टाइम है, बेहतर कर सकते हैं। साथ ही साथ उन्हें मेंस पे भी फोकस करना चाहिए। अगर ये मतलब कि डेट बढ़ रहा है एग्जामिनेशन का, तो ये एक स्वाभाविक प्रॉब्लम है, इससे हतोत्साह होने की जरूरत नहीं है और हाथ पे हाथ रखकर बैठने की जरूरत नहीं है। तो इसका इस्तेमाल कीजिए।
यानी पीटी के साथ साथ मेंस पे भी फोकस कीजिए। मेंस के कुछ सब्जेक्ट पे फोकस कर सकते हैं, करेंट पे फोकस कर सकते हैं, आईआर पे फोकस कर सकते हैं, इकोनॉमी पे फोकस कर सकते हैं। आपको पीटी में भी काम आएगा, मेंस में भी काम आएगा, है ना। और साथ ही साथ प्रीलिम्स का सप्ताह वीकली एक आध टेस्ट लिया कीजिए। इससे क्या होगा, आप अपना खुद का बेहतर मूल्यांकन कर सकते हैं। वैसे स्टूडेंट जिनकी तैयारी बहुत अच्छी प्रीलिम्स स्तर पे नहीं है, उनको तो बेहतर मौका मिल रहा है, वो इस समय का बेहतर इस्तेमाल कर सकते हैं। और वैसी स्थिति में सबसे पहले उन्हें कोशिश ये करना चाहिए कि प्रीलिम्स का जो एक मेजर एरिया है, मेजर पार्ट है, जहाँ से सर्वाधिक प्रश्न होता है, ये आप लोग भली भांति जानते हैं कि भाई इंडियन हिस्ट्री से सर्वाधिक क्वेश्चन होता है, नहीं, करीब 35 से लेकर 40 क्वेश्चन तक होता है आपका। तो उस एरिया पे पूरा फोकस करेंगे, खूब अच्छा करेंगे। उसमें भी सर्वाधिक क्वेश्चन modernhistory से होता है, मॉडर्न के फ्रीडम स्ट्रगल वाले पार्ट पे होता है, तो वहाँ पे फोकस करेंगे, है ना। बिहार हिस्ट्री से क्वेश्चन ज्यादा जो पूछता है वो भी मॉडर्न पीरियड से पूछता है। तो स्वतंत्रता संग्राम में बिहार के नेताओं की भूमिका, कौन-कौन सी पर्सनालिटी है जिनकी भूमिका है, उस पर्सनालिटी पे वर्क कीजिएगा। क्योंकि देखिएगा बिहार का जब भी किस कोई क्वेश्चन होता है फ्रीडम स्ट्रगल से, तो पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा होता है, है ना। तो इस पे फोकस कीजिए। साइंस से क्वेश्चन काफी होता है और साइंस में भी सर्वाधिक जो प्रश्न होता है वो बायोलॉजी से होता है, तो उसको थोड़ा अच्छा कीजिए, उस पे फोकस कीजिए पूरी तरह से। फिर करंट का एरिया काफी बड़ा है, तो मोटा-मोटी एक साल का, यानी कोशिश कीजिएगा क्या नवंबर से लेकर अगला आने वाले नवंबर तक हम प्रिपेयर रहेंगे, है ना। तो यहाँ पे कोई ऐसी मैगजीन करंट के लिए जिसको आप रेगुलर पढ़ते रहे हैं या अखबार आप पढ़ते रहे हैं, आपने करंट इशू को लिखा है, ठीक है, और वैसी मैगजीन पढ़िए जिसमें डिस्क्रिप्शन हो, सरकार की कोई योजना है तो भली भांति आप उसे पढ़ के समझ सके, है ना, खाली इंफॉर्मेशन बेस्ड नहीं हो। <clears throat> चूँकि सिर्फ पीटी तो नहीं देना है, मेंस भी देना है, आगे इंटरव्यू भी देना है, तो फिर चुटका टाइप हम क्यों पढ़ें, क्या फायदा उसका, कोई बेनिफिट नहीं है। इसलिए वैसे मैगजीन को पढ़े जिसमें पूरा डिस्क्रिप्शन भी हो, जिसको आप पढ़ के समझ सकें चीजों को, जैसे प्रतियोगिता दर्पण हो सकता है, ठीक है, सिविल सर्विसेज क्रॉनिकल हो सकता है, दृष्टि हो सकता है, ठीक है, इस टाइप का जो भी मैगजीन जो आप कंटिन्यू पढ़ते आ रहे हैं उसको रेगुलर कीजिए। तो करेंट के एरिया पे पूरा फोकस कीजिए, काफी अच्छा कीजिए। तो सबसे पहला अपना टारगेट बनाइए, अगर आपकी तैयारी लचर है या बेहतर नहीं है, टाइम मिल रहा है, तो सबसे पहले हिस्ट्री, साइंस और करेंट पे फोकस करेंगे, ठीक है। आगे के फिर स्ट्रेटजी में अन्य सब्जेक्ट को आप ऐड कीजिएगा, यही बेहतर तरीका होगा आगे बेहतर करने का, मानते हैं। लेकिन एक बात तो बिल्कुल स्पष्ट है कि अब सितंबर में तो एग्जामिनेशन होने का कोई चांस नहीं है, क्योंकि अभी तक आज तक notification नहीं आया और इस महीने में बिल्कुल चांस नहीं है।
तो इसी हिसाब से अपने आप स्ट्रेटजी को बना सकते हैं, अपनी रणनीति को बना सकते हैं। लेकिन बैठ के कभी वेट नहीं कीजिएगा और हतोत्साह होने का कोई चांस नहीं है कि जा डेट बढ़ रहा है, नहीं, इसका इस्तेमाल कीजिए। ये कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है जिसके कारण ऐसा हो रहा है, ठीक है। Thank you.